हेलो फ्रेंड्स, अभी श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं गाइस और संडे का दिन है गाइस और पंचमी की तिथि के दिन हम लोग हर साल जो है पापा जी के लिए खाना बनाते हैं इस तरह का। और आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं आज कैसे वॉइस ओवर करूँ, बस मैं खाना बना रही हूँ, मैंने क्या क्या बनाया और हम लोग कैसे बनाते हैं वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ गाइस। और मैंने यहाँ पर छोले गल चुके हैं, मैं यहाँ पर चाय पत्ती की पोटली बना रही हूँ ताकि जो है कलर अच्छा आएगा। और ये करना टोटली ऑप्शनल है, बस कलर अच्छा आता है इस वजह से मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चाय पत्ती का। और मैं यहाँ पर छोले डाल दिए, यहाँ पर चाय पत्ती की पोटली डाल दी है, कुछ मैंने यहाँ पर डाल दिए खड़े मसाले जैसे दालचीनी, बड़ी इलायची और दो तीन लौंग मैंने यहाँ पर डाल दिए और एक हरी इलायची डाल दी मैंने यहाँ पर इसमें। और इसमें डाल देंगे हम पानी ताकि छोले अच्छे से मतलब इसके अंदर डूब जाए। और एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर इसमें डाला है नमक और इसको हम मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा देंगे और पाँच से छः इसकी विसल आने देंगे। और छोले साइड में बन रहे हैं गाइस जब तक मैं यहाँ पर खीर बनाऊंगी आज। और मैंने यहाँ पर डेढ़ से दो लीटर के करीब मैंने यहाँ पर दूध लिया था, फुल फैट बिल्कुल सुबह के दूध आया था वही दूध लिया है मैंने। और मैंने यहाँ पर एक छोटी कटोरी चावल लिए, बासमती चावल, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और मैंने यहाँ पर दूध में इसको डाल दिया है। साइड में ये भी होते रहेंगे। दूध गर्म था तो मैंने यहाँ पर कुछ धागे डाल दिए केसर के, ताकि मैं इसको खाना बनाते बनाते इसको मैं चलाती रहूँगी तो खीर हमारी बनती रहेगी। और मैं यहाँ पर आटा छान रही हूँ और अब बना रही हूँ गाइस मैं यहाँ पर मीठे भजिए। और मम्मी जी मेरी मतलब सासू माँ हमेशा गाइस मीठे भजिए बनाती थी पापा जी के लिए, मीठे भजिए और चरका चरके भजिए। और मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है, गुड़ का पाउडर लिया है गाइस ताकि जल्दी से काम हो जाए मेरा। और गुड़ और पानी को मैंने यहाँ पर कुछ देर के लिए घोल दिया है ताकि थोड़ा गुड़ के दाने वो एकदम मेल्ट हो जाए। मैंने यहाँ पर बेसन लिया है गाइस और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मसाले। यहाँ पर मैं लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और जीरा, अजवाइन, मैंने यहाँ पर हींग डाली है, नमक डाला है और पानी डालेंगे, इसका हम घोल बनाएंगे। और गाइस जब भी आप बनाओ ना भजिए का घोल तो एक बार आप विस्कर से घोलिएगा, आपके भजिए ना इतने फ्लफ़ी और इतने सॉफ्ट बनेंगे ना, बहुत ही अच्छे बनेंगे। इसको मैंने घोल दिया है और इसको हम रखेंगे साइड में ताकि जो ये घोल है वो अच्छे से मतलब फूल जाएगा और भजिए हमारे बहुत ही अच्छे बनेंगे। यहाँ पर गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया था इसके अंदर तुरंत ही। मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा इसमें डाल दिया है और इसको मिक्स कर लेंगे। तो गाइस पहले के लोगों ना गाइस मीठे भजिए और चरके भजिए बहुत पसंद होते थे, तो बस मैं भी वही बना रही हूँ। मम्मी जी मेरी वैसी बनाती थी तो मैं भी बिल्कुल वैसे ही बना रही हूँ गाइस। इसके साथ मैंने यहाँ पर रखी थी उड़द की दाल भिगो के, पर उस दिन ना गाइस मतलब मैं क्या बताऊँ, उस दिन ना लाइट चली गई थी, मतलब संडे का दिन था गाइस, सुबह से लाइट नहीं थी, सुबह दस बजे से लेके शाम को छः बजे लाइट आई गाइस। और इन्वर्टर से जब मैंने इसको पीसा ना गाइस तो इन्वर्टर भी टू टू करने लगा। और ये जो मेरी जो चीज़ थी, एक चीज़ थाली से मिस हो गई थी गाइस, मैं क्या बताऊँ, पीस नहीं रहा था गाइस। मैं इतनी मेहनत करके पीस जाए, पर जैसे मैं पीसती थी तो इन्वर्टर आवाज़ करने लगता था, फिर मैंने नहीं पीसा इसको।
फिर मैंने यहाँ पर गेहूँ के आटा था, उसको मैंने यहाँ पर आटा लगा लिया और टाइट आटा लगाया। जो हम पूड़ी बनाएँगे इसकी तो आटा जो होगा इसका टाइट ही होगा गाइस। और यदि गाइस मेरी से बोलने में कुछ भी गलती हो गई हो तो मुझे क्षमा करना, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आज मैं कैसे वॉइस ओवर करूँ, क्योंकि देखिए हर घर में श्राद्ध का खाना होता है वो अलग अलग बनता है। कुछ लोग अलग बनाते हैं, कुछ लोग तोरी बनाते हैं, कोई लोग गिलकी बनाते हैं और कुछ गोभी मतलब अलग अलग सब्ज़ियाँ बनाते हैं गाइस, जिसको जो पसंद हो। बट मम्मी जी हमारी गाइस कहती थी कि आ, मतलब जो सब्ज़ियाँ बच्चे खा ले सब खा ले वो सब्ज़ी बना लो एक और एक ही सब्ज़ी बना लो। तो मैं ऐसे ही बना रही हूँ गाइस, क्योंकि मम्मी के साथ मैं काफ़ी सालों से रही हूँ तो मम्मी ने मुझे काफ़ी कुछ सिखाया है और मैं बिल्कुल वैसे ही बना रही हूँ। यहाँ पर आप देखिए मेरे यहाँ पर छोले जो है अच्छे से गल चुके हैं। मैं यहाँ पर पोटली को अलग कर लूँगी और कुछ जो इसमें डाले मैंने खड़े मसाले उसको मैं अलग कर लूँगी। और यहाँ पर देखिए छोले अच्छे से जो है गल चुके हैं, देखिए एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। साइड में हमारी खीर भी गाइस अच्छे से बॉईल हो गई थी। फिर मैंने यहाँ पर डाल दी शक्कर, इसको भी मिक्स कर लेंगे हम। और यहाँ पर हम डालेंगे केसर वाला दूध, बट इसका कलर अच्छा नहीं आया था, पता नहीं क्या हुआ। हम मैंने क्या इसको मिक्स कर लिया मैंने यहाँ पर। और मैंने यहाँ पर डाला इलायची का पाउडर ताकि जो खीर का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और सच में गाइस बहुत अच्छी खीर बनी थी ये वाली। और आज ना लाइट के कारण ना मेरी वीडियो प्रॉपर नहीं बनी है, आज लाइट नहीं थी। और मैंने यहाँ पर गाइस दो तीन टमाटर लिए हैं और अदरक का टुकड़ा लिया है और हरी मिर्ची, और इसको मैंने ब्लेंड किया। तो ये तो गाइस है ना छोटा सा तो जल्दी से पिस गया, बट दाल जो है पिस नहीं पा रही थी। मैंने जैसा आपसे कहा कि लाइट नहीं थी घर पर। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है, इसमें मैं यहाँ पर डाल रही हूँ राई, जीरा, हींग डाला मैंने यहाँ पर। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन का जो मैंने यहाँ पर पेस्ट डाला था वो डाला है। इसको मिक्स कर लेंगे जब तक इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ रूटीन के मसाले, जिसमें मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, गरम मसाला, ये सब मैंने यहाँ पर डाल दिए, नमक भी डाल दिया हल्का सा। इसको मिक्स कर लेंगे, इसको पकाएंगे हम ताकि जो है ऑयल छूटने लगे इसमें। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे यहाँ पर एक छोले गाइस। देखिए कितने मस्त लग रहे हैं ना, कितना अच्छा कलर आया गाइस। लाइट नहीं थी, अगर लाइट होती ना तो, तो और भी अच्छा वीडियो बनता आपके <laughs> आप लोगों के लिए। और मिक्स करेंगे और जैसे जैसे इसमें बॉईल आएगा ना तो इसको यहाँ पर इसको हम प्रेस करेंगे। और गैस मैंने यहाँ पर एक छोटा सा इसका प्याज लिया है, क्योंकि मम्मी जी मेरी जो है ना हमेशा भजी बनाती थी ना पापा जी के लिए उस टाइम आज के दिन, तो वो हमेशा प्याज काट कर डालती थी। तो मैंने भी यहाँ पर प्याज काटा है कि मम्मी कहती थी कि पापा जी को जो है प्याज मतलब प्याज के भजी बहुत पसंद थे। तो ऐसा माना जाता है गाइस जिसको जो पसंद होता है वो चीज़ बनाई जाती है आज के दिन। फिर मैंने यहाँ पर जो है इसमें प्याज डाल दी, हरी मिर्च डाल दी, इसको मिक्स कर लिया। और बहुत ही अच्छे भजी बने थे गाइस, मैं क्या बताऊँ आपको, बहुत ही अच्छे भजी बने थे। और इसको मैंने मिक्स कर लिया। और यहाँ पर हमारे देखिए छोले जो है अच्छे से बॉईल हो गए थे, मैंने इसको मिक्स कर लिया था ताकि छोले दब जाएंगे तो थोड़ा से गाढ़े हो जाएंगे हल्के हल्के।
और गाइस आपको, यदि आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक करना, शेयर करना, फॉलो करना गाइस। और यहाँ पर इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारे छोले बहुत ही अच्छे टेस्टी से बन गए थे, वो भी मैंने बिना लहसुन प्याज के बनाए हैं छोले। चलिए बनाते गाइस अगली सब्जी। तो मैंने यहाँ पर सरसों के तेल में डाला है जीरा, सौंफ डाले है। मैंने यहाँ पर एक डाली हरी मिर्ची। यहाँ पर मैंने आलू को पहले ही बॉईल कर लिया था और आलू मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बेसिक से मसाले। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ जीरा आलू। बहुत सिंपल सब्जी है गाइस और अच्छी लगती है, बच्चों को भी अच्छी लगती है। और और यहाँ पर मैंने डाल दी बेसिक से मसाले, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, गरम मसाला, चाट मसाला डाल सकते हैं इसमें आप। इसको आप मिक्स कर लें और देखिए गाइस कितने अच्छे लग रहे हैं। यहाँ पर मैंने बहुत सिंपल से बनाए यहाँ पर जीरा आलू। तो यहाँ पर मेरी सारी सब्जियाँ डन हो गई थी गाइस और अब मैं बना रही हूँ यहाँ पर पूड़ियाँ। और देखिए कितनी अच्छी बनेगी पूड़ी हमारी, और फूली फूली और बढ़िया बढ़िया पूड़ी बनेगी यहाँ पर। और यहाँ पर मैं इस तरह बना रही हूँ गाइस देखिए। और ऐसे इसको फ्लिप कर लेंगे एक साइड पूड़ी जब फूल जाएगी। और यहाँ पर मेरी पूड़ियाँ बन गई थी गाइस, पूरा खाना बन गया था। और उस दिन ना बहुत ज़्यादा गर्मी थी, ऐसा लग रहा था कि गर्मियाँ दोबारा से आ गई है। बहुत गर्मी लग रही थी उस दिन मुझे ना, बहुत ज़्यादा गर्मी लग लग रही थी। और ये देखिए जो है पूड़ियाँ हमारी बन गई है। उसी के बाद ही मैंने यहाँ पर उसी तेल में जो है भजी भी तल लिए थे। मम्मी जी मेरी क्या करती थी ना, छोटे छोटे बनाती थी भजिए, ताकि जो है हम जो चढ़ाएंगे भोग तो वो जाता था चिड़िया को, कौवे को और डोगी वगैरह को, गाय को। तो ये ना ऐसा मम्मी ना छोटे छोटे बनाती थी भजिए और मैं भी बिल्कुल वैसे बनाती हूँ गाइस। आज मैंने बिल्कुल मम्मी की तरह बनाया है। तो ऐसे छोटे छोटे बने बनाए भजिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थे गाइस ये, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मैंने बने थे भजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी थे। बस इसको भी हम उलटते उलटते फ्राई कर लेंगे। इसको हल्का सॉफ्ट रखना है क्योंकि हम भोग के लिए बना रहे थे, मतलब थाली के लिए। और यहाँ पर मेरे भजिए बन गए थे गाइस। और ऐसे ही मैंने यहाँ पर मीठे भजिए बना लिए थे इसी कढ़ाई में ही। तो यहाँ पर देखिए कितने सॉफ्ट भजिए बन गए गाइस, बहुत अच्छे लगे थे ये वाले भजिए। सारा खाना मेरे यहाँ पर डन हो गया था गाइस। और अब मैं लगा रही हूँ थाली यहाँ पर। मैं यहाँ पर रखी है, यहाँ पर खीर रखी है और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर छोले बनाए थे। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, बिना लहसुन प्याज के गाइस छोले बहुत ही अच्छे लगे थे। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर रख दी जीरा आलू की सब्जी और मैंने यहाँ पर रख दी भजिए। और गाइस हमारे यहाँ पर ऐसा बनता है, यहाँ पर शाम का खाना आपके घर में क्या बनता है ज़रूर से मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। मैंने यहाँ पर मीठे भजिए, चरके भजिए रख दिए और यहाँ पर पूड़ी रख दी मैंने यहाँ पर देखिए। और recipe अच्छी लगी हो गाइस तो प्लीज़ एक लाइक करना, फॉलो करना। तो मेरे यहाँ पर जो थाली थी, श्राद्ध की थाली जो है पापा जी की बन गई थी और मैं अब भोग लगाने के लिए हम लोग जा रहे थे। तो प्लीज़ गाइस शेयर करना, फॉलो करना। Thanks for watching, bye bye.